नमस्ते दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए मंचूरियन बनाएँगे। ये जाड़े में बहुत आसानी से बन जाती क्योंकि सब्ज़ियाँ इस मौसम में बहुत अच्छी अच्छी आती हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये ग्रेवी वाली मंचूरियन बहुत ही टेस्टी लगती है। उसके लिए सबसे पहले हमने सब्ज़ियाँ ले लिया हैं, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, गाजर और प्याज को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। ये छोटा छोटा काट लेना है। अब एक बाउल में डाल देना है सारी सब्जियों को। थोड़ी सी सब्ज़ी निकाल के रख लेते हैं क्योंकि ये ग्रेवी बनाने के काम में आएगी। अब हम थोड़ा सा नमक डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच और अच्छे से मिक्स कर देना है। अब पाँच मिनट के लिए छोड़ के रख देना है इसको। ऐसा करने से सब्जियों से पानी निकल आता है। अब हाथ से इस तरह से दबा दबा के पानी निकाल लेना है। ऐसा करने से मंचूरियन बहुत ही क्रिस्पी बनती हैं। ऐसा करने से थोड़ा सा कम डालना पड़ता है मैदा या फिर चावल का आटा या फिर अरारोट। हम तो यह मंचूरियन चावल के आटा से बनाएँगे। एकदम क्रिस्पी और कुरकुरी बनती हैं और अंदर से सॉफ्ट भी बनती हैं। आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा इस तरह से। अब ये पानी निकला है, इसको रख लेते हैं बचा के। ये ग्रेवी में डाल देंगे। अब सब्जियों को फिर हम बाउल में निकाल लेते हैं। अब थोड़ा सा चावल का आटा डाल देते हैं। हम मैदे का यूज़ नहीं करेंगे। अब थोड़ा सा अरारोट डाल देते हैं और हरी मिर्ची कटी हुई, लहसुन कटा हुआ और बारीक कटा हुआ अदरक, थोड़ा सा पिसा हुआ काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा नमक। अब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें पानी नहीं डालना है क्योंकि पानी थोड़ा सा निकलता है सब्जियों से। थोड़ा सा एक पिंच हमने बेकिंग सोडा डाल दिया है, इससे मुलायम बनती है अंदर से और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है मंचूरियन। थोड़ा सा चावल का आटा और डाल देते हैं। परफेक्ट डो तैयार हो चुका है। अब हम थोड़ा सा तेल लगा के हाथ में छोटे छोटे बॉल्स बना लेते हैं। इनको बहुत बड़े नहीं बनाना है क्योंकि इसमें बेकिंग सोडा पड़ा है तो थोड़ा सा फूलेंगे। ऊपर से क्रिस्पी बनते हैं और अंदर से मुलायम बनते हैं ये। इस तरह से एक बार आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा। ऐसे ही सारे बॉल्स बना के तैयार कर लेते हैं। हमने बॉल्स बना के तैयार कर लिया था, तेल भी गर्म हो चुका है। पहले हाई फ्लेम पे इनको डाल देना है, फिर गैस का फ्लेम लो कर देना है। मीडियम फ्लेम पे ही इनको तलना है जिससे अंदर से अच्छे से पक जाएँ और ऊपर से क्रिस्पी हो जाएँ। अगर हाई फ्लेम पे इनको तलेंगे तो ऊपर से पक जाएँगे लेकिन अंदर कच्चे रहेंगे, वो अच्छे नहीं लगते हैं खाने में। पहले इनको चलाना नहीं है कलछी से, इस तरह से कढ़ाई में हिला देना है। थोड़ा सा ये जब पक जाएँगे तो कलछी से चलाना है इनको।
तैयार हो चुके हैं मंचूरियन बॉल्स, इनको निकाल लेते हैं एक थाली में। ऐसे ही सेकंड बैच के भी तल लेते हैं। ये भी तैयार हो चुके हैं, अब इनको भी निकाल लेना है एक थाली में। देखिए कितने क्रिस्पी ऊपर से बने हैं और अंदर से सॉफ्ट हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। एक कढ़ाई में तेल ले लेना है, लहसुन, हरी मिर्ची, अदरक डाल देना है कटा हुआ इस तरह से और अच्छे से पका लेना है इसको। अब हमने सब्ज़ी जो निकाल के रखी थी उसको डाल देना है और थोड़ी देर ऐसे ही भून लेना है चलाते हुए, बहुत ज़्यादा इसको नहीं भूनना है। अब हम केचप डाल देते हैं, टमाटो केचप, चिली सॉस और थोड़ा सा सोया सॉस और अच्छे से चला देना है। अब थोड़ा सा कलर के लिए लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी वाली लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आता है मंचूरियन में। अब घुला हुआ अरारोट डाल देते हैं। हमने तीन चम्मच को घोल लिया था अरारोट को, पानी में इस तरह से डाल देते हैं। थोड़ा सा जो पानी बचा था उसको डाल देते हैं और चला देते हैं। थोड़ा सा पानी और ऐड कर देना है क्योंकि हम ग्रेवी वाली मंचूरियन बना रहे हैं। देखिए गाढ़ी हो चुकी है थोड़ी सी ग्रेवी। अब थोड़ा सा टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देते हैं और काली मिर्च का पाउडर और अच्छे से मिक्स कर देना है। अब मंचूरियन बॉल्स डाल देते हैं। थोड़ी देर मंचूरियन बॉल्स के साथ ग्रेवी को पका लेते हैं। अब गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। मंचूरियन बनके तैयार हो चुके हैं। ऊपर से थोड़ा सा हरा प्याज डाल देते हैं। देखिए कितनी सुंदर सी मंचूरियन बनके तैयार हो चुकी है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती डाल देते हैं, इससे कलर और खाने में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए मंचूरियन ऊपर से कितनी क्रिस्पी और अंदर से कितनी मुलायम बनी है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। हमने फ्राइड राइस के साथ इसको सर्व किया है। फ्राइड राइस के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दोस्तों, आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।